तो चलिए आज की इस वीडियो में मैं आपको यह बताऊंगा कि weep का hindi me kya matlab hota hai। Weep, W double E P, weep. Weep का hindi में मतलब होता है रोना, रोना। इसकी जो सेकेंड फॉर्म होती है वो होती है wept. इसकी जो थर्ड फॉर्म होती है वो भी होती है wept, यानी कि सेकेंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म सेम रहती हैं, wept wept। अगर इस फॉर्म को सिंगुलर फॉर्म बनाना है तो इसके लास्ट में आप ओनली एस जोड़ दीजिए तो ये फॉर्म सिंगुलर फॉर्म बन जाएगी, वीप्स, वीप्स। अगर इस फॉर्म को कंटिन्यूस फॉर्म बनाना है, आईएनजी की फॉर्म में बनाना है, तो इसके लास्ट में आपको आईएनजी जोड़ना पड़ेगा, तब ये फॉर्म कंटिन्यूस फॉर्म बन जाएगी, आईएनजी की फॉर्म में बन जाएगी। वीपिंग, वीपिंग। यहाँ पे एक सेंटेंस दिया हुआ है, तुम क्यों रो रही हो, तुम क्यों रो रही हो, तो इसका आप इंग्लिश में सेंटेंस बनाएंगे, Why are you weeping, why are you weeping। यह प्रेजेंट कंटिन्यूस का सेंटेंस है, इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, इसलिए यहाँ पे weep की आईएनजी फॉर्म का यूज़ हुआ है। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए।